Hello friends, welcome to Quant Study. आज हम करने जा रहे हैं PROFIT-LOSS का पार्ट सेकंड, जिसमें हम करेंगे वो वाले क्वेश्चंस जो कि हमने पार्ट वन में जितने भी कंसेप्ट पढ़े उनके कंसेप्ट पर बेस्ड क्वेश्चंस हम आज के पार्ट में हम सॉल्व करेंगे। ठीक है, शुरू करने से पहले मैं चाहूँगा कि आप हमें हमारे यूट्यूब चैनल पर सब्सक्राइब कीजिए। इसके अलावा हम Facebook और INSTAGRAM पर भी एक्टिव हैं, जल्दी से हमें हर जगह फॉलो कर लीजिए और किसी भी अपडेट को मिस मत कीजिए। सो, बिना किसी देर के हम अपने क्वेश्चंस पर आ जाते हैं और वन बाय वन इन्हें सॉल्व करना शुरू करते हैं उन कंसेप्ट के बेस पे जो हमने पार्ट वन में सीखे थे। तो यहाँ पर आ रहा है Mayank sold fifteen lemons in rupees seven and incurred a loss of ten percent. How many lemons he must sell in rupees twenty eight to earn profit of twenty percent. ठीक है, अब देखिए जब बात चल रही है फिफ्टीन लेमन्स की और उन पे एक लॉस निकल रहा है, यानी कि हम फिफ्टीन लेमन्स पर ही काम करेंगे। तो अब अपना क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। तो फिफ्टीन लेमन्स उसने बेचे सात रुपए के, उसको लॉस हुआ टेन परसेंट का। ठीक है, तो हम सीपी निकाल लेते हैं फिफ्टीन लेमन्स की, काम हम फिफ्टीन पे ही करेंगे। सीपी आ गई फिफ्टीन लेमन्स की, लॉस हुआ है तो ninety divided by hundred is equals to SP. SP है ना सेवन रुपीज़। ये चल रही है अभी फिफ्टीन के फिफ्टीन लेमन्स की बात, ठीक है, एक लेमन की बात नहीं चल रही। तो सीपी आ गई हमारी सेवेंटी बाय नाइन फिफ्टीन लेमन्स की। तो एक लेमन की सीपी क्या होगी, फिफ्टीन लेमन्स की सीपी है सेवेंटी बाय नाइन, तो वन लेमन की सीपी होगी seventeen by nine into fifteen, denominator में आएगा। ठीक है, तो सीपी आ गई एक लेमन की seventy divided by ninety, sorry nine into fifteen. ठीक है, अब इसे थोड़ा शॉर्ट कर लेते हैं, फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन, फाइव वन ज़ा फाइव और फाइव फोर ज़ा ट्वेंटी। तो हमारे पास आ गया फोर्टीन बाय ट्वेंटी सेवन एक लेमन की सीपी। अब वो कह रहे हैं कि कितने वो लेमन्स बेचे रुपीज़ ट्वेंटी एट के कि उसका प्रॉफिट आए ट्वेंटी परसेंट। पहले तो देखते हैं कि एक लेमन पे ट्वेंटी परसेंट का प्रॉफिट आएगा तो एसपी क्या बनेगी। तो एसपी ऑफ वन लेमन बनेगी हमारी CP into profit, desired profit है हमारा ट्वेंटी परसेंट का, तो वन ट्वेंटी अपॉन हंड्रेड। ये चीज़ समझ आ गई। तो ये गया फाइव सिक्स थ्री टू ज़ा सिक्स, थ्री नाइन ज़ा ट्वेंटी सेवन। तो हमारी एसपी आ गई एक लेमन की fourteen by nine into two by five, यानी कि ट्वेंटी एट बाय फोर्टी फाइव आ गई हमारी एसपी ऑफ वन लेमन। ठीक है, ये रुपीज़ में है।
अब इन्होंने कहा है कि अट्ठाईस रुपए की सेल करनी है, हमें अट्ठाईस रुपए की सेल करनी है, तो पहले हम रुपीज़ को वन में कन्वर्ट कर देंगे। एक रुपी में कितने लेमन आएंगे, जब हम इस टर्म को इस तरफ ले जाएंगे तो एक रुपी आ जाएगा। एक रुपी में forty five by twenty eight lemons आएंगे जो हमें ट्वेंटी परसेंट का प्रॉफिट देंगे। इन्होंने कहा है अट्ठाईस रुपये में कितने लेमन आएंगे जो हमें ट्वेंटी परसेंट का प्रॉफिट देंगे, तो दोनों साइड को हम अट्ठाईस से मल्टीप्लाई कर देंगे। अट्ठाईस रुपीज़ में आ गया forty five divided by twenty eight into twenty eight, twenty eight से ट्वेंटी एट गया, हमारे पास बचा सिर्फ फोर्टी फाइव। तो अट्ठाईस रुपये में अगर हम फोर्टी फाइव लेमन्स बेचेंगे वो हमें ट्वेंटी परसेंट का प्रॉफिट देंगे। हमारा आंसर आ गया ऑप्शन सी। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। Two third part of wheat was sold at a profit of 6% while the rest at loss of 3%. If there was overall profit of 1080, the value of wheat was. ठीक है, टू थर्ड पार्ट मैंने आपको बताया जो भी हमें फ्रैक्शन दी होती है उसका डिनोमिनेटर को हम टोटल मान लेते हैं। तो हमने टोटल मान लिया 30 केजी। अब इसका टू थर्ड पार्ट क्या होगा, 20 केजी, ठीक है, और वन थर्ड पार्ट यानी रिमेनिंग, ये लिखा है ना रेस्ट, रिमेनिंग क्या होगा 10 केजी। ये बिका है सिक्स परसेंट के प्रॉफिट पर, ये बिका है थ्री परसेंट के लॉस पर। अब हम इस पे काम करना शुरू करते हैं। हमने लिया थर्टी के जी, हम क्या करेंगे इस थर्टी के जी की प्राइस भी डिवाइड कर देंगे, प्राइस ले लेंगे हम तीन सौ। तीन सौ रुपीज़ कैसे आया, हमने हर टेन के जी की प्राइस डाल दी रुपीज़ हंड्रेड। ये है सीपी, क्योंकि सीपी तो नहीं बदलता, सीपी तो सारी वीट के लिए सेम ही रहेगा। अब इन्होंने कहा है कि ट्वेंटी के जी यानी इस केस में और इस केस में छः परसेंट का प्रॉफिट हुआ है, तो टोटल कितना प्रॉफिट हुआ होगा, इस पे छः परसेंट का प्रॉफिट हुआ यानी एक सौ छः, इस पे छः परसेंट का प्रॉफिट हुआ यानी एक सौ छः, टोटल हो गए दो सौ बारह। ये आ गई एसपी बीस के जी की, ठीक है। नेक्स्ट उन्होंने कहा कि रिमेनिंग पे हमें तीन परसेंट का लॉस हुआ है। नाइन, अगर हंड्रेड रुपीज सीपी है, तीन परसेंट का लॉस होगा तो हमारी एसपी हो जाएगी नाइन्टी सेवन, ठीक है। नाइन्टी सेवन और दो सौ बारह मिलके हमारी आ गई टोटल एसपी। तो टोटल एसपी हमारी आ गई दो सौ बारह plus ninety seven which is equals to तीन सौ नौ। ये है हमारी टोटल एसपी। टोटल सीपी हमने स्टार्टिंग में एज्यूम की थी तीन सौ। आपको दिख रहा है कि प्रॉफिट हो रहा है नाइन रुपीज़ का। क्वेश्चन में प्रॉफिट दिया हुआ हमें वन जीरो एट जीरो रुपीज़ का, तो नाइन को हम कंपेयर कर लेंगे वन जीरो एट जीरो से, वन की वैल्यू आ जाएगी वन ट्वेंटी रुपीज़। ये आ गई ओरिजिनल वैल्यू, जो अभी तक हम जिस पे काम कर रहे थे वो थी अज्यूम्ड। इन्होंने पूछा है वैल्यू ऑफ वीट, यानी कि सीपी की बात चल रही है, तो सीपी हमने कितनी अज्यूम की थी स्टार्टिंग में, तीस के जी एज्यूम किया था और हर टेन के जी को हमने हंड्रेड रुपीज़ की वैल्यू दी थी, तो तीन सौ रुपीज़ हमने सीपी एज्यूम की थी। वन रुपी की असली वैल्यू आ गई एक सौ बीस रुपीज़, तो तीन सौ की वैल्यू आएगी तीन सौ इंटू एक सौ बीस, ट्वेल्व थ्री ज़ा थर्टी सिक्स, तो थर्टी सिक्स थाउजेंड ऑप्शन सी आ गया हमारा फाइनल आंसर। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर।
The profit earned after selling an article for rupees 625 is इतना ज़्यादा than loss incurred, incurred by after selling the article for rupees इतना। देखिए प्रॉफिट हो रहा है इसको बेचने पे कुछ, यानी एस पी वन है हमारे पास रुपीज़ सिक्स ट्वेंटी फाइव, इससे प्रॉफिट हो रहा है। एस पी टू है हमारे पास रुपीज़ फोर थर्टी फाइव, इससे लॉस हो रहा है। अब लॉस या प्रॉफिट कितना हो रहा है? प्रॉफिट हो रहा है 1.11% ज़्यादा देन लॉस। अगर हम 1.11% को फ्रैक्शन में कन्वर्ट कर लें वो बन जाएगा वन बाय नाइन। नाइन होता है यानी डिनोमिनेटर होता है टोटल और न्यूमिनेटर होता है जो भी हमारे क्वेश्चन में दिया गया होगा। नीचे इस बार टोटल नहीं दिया गया हुआ है, इस बार कंपेयर किससे किया गया है, इस बार लॉस से कंपेयर किया गया हुआ है। तो 9 यूनिट्स अगर हमारा आ रहा है लॉस, तो ऊपर की वैल्यू क्या है, ऊपर की वैल्यू मोर है, मोर दिया हुआ है तो यानी ये मोर होगा। अब ये मोर क्या है, ये मोर है प्रॉफिट अर्न्ड। तो मैं अगर ये चीज़ कह दूं लॉस है अगर हमारे पास 9 यूनिट्स का, तो प्रॉफिट है हमारे पास 1 मोर देन 9 यूनिट्स, ठीक है, 1 मोर देन 9 यूनिट्स यानी कि 10 यूनिट्स। इसी चीज़ को अगर हम, अ, हमारी रेशियो की फॉर्म में लिख दें तो प्रॉफिट इज टू लॉस हमारे पास टेन इज टू नाइन आ जाएगा। ये चीज़ गलत तो नहीं होगी अगर मैं ये चीज़ लिख दूं कि प्रॉफिट इज टू लॉस है टेन इज टू नाइन। कैसे आया? 9 था हमारे पास लॉस एज पर क्वेश्चन जो डिनोमिनेटर था, प्रॉफिट हो रहा था हमें 1 मोर देन 9, ठीक है, तो प्रॉफिट हो गया हमारे पास 10। अब प्रॉफिट क्या होता है हमारे पास, S P minus C P. Profit हो किस एस पी पर रहा था, इस एस पी पे। सी पी तो कॉमन रहेगी एक आइटम की, एस पी आ गई हमारे पास 625 माइनस सी पी, ये आ गया हमारे पास profit is to C P minus four thirty five. अगर मैं ऐसा लिख दूं तो गलत तो नहीं होगा। मैंने क्या किया, प्रॉफिट और लॉस को एस पी और सी पी की फॉर्म में कन्वर्ट कर दिया। अब कुछ नहीं करना, अब क्रॉस मल्टीप्लाई करना है। Nine into six twenty five minus C P is equals to ten into C P minus four thirty five. तो, अ, नाइन इंटू सिक्स ट्वेंटी फाइव अगर हम ऐसे लिख दें, six two five zero minus, six twenty five, तो हमारे पास नाइन इंटू सिक्स ट्वेंटी फाइव आ जाएगा। पचास में से पच्चीस माइनस किए पच्चीस आ गए, सिक्सटी टू में से छः माइनस किए फिफ्टी सिक्स आ गए। Five six two five minus nine C P is equals to ten C P minus four three five zero. ये इधर जाएगा प्लस हो जाएगा, ये इधर जाएगा प्लस हो जाएगा। तो five six two five plus four three five zero आ गया हमारे पास, अ, नाइन नाइन सेवन फाइव, और ten C P plus nine C P आ गया हमारे पास नाइनटीन सी पी। नाइनटीन सी पी की वैल्यू आ गई नाइन नाइन सेवन फाइव, तो सी पी की वैल्यू आ जाएगी nine nine seven five divided by nineteen which is equals to 525। ठीक है, ये आ गई हमारी सीपी की वैल्यू। अब उन्होंने क्या कहा है कि कितने प्राइस पर बेचनी चाहिए कि हमारी प्रॉफिट आए टेन परसेंट का। टेन परसेंट। अब देखिए, एक तो मैं फॉर्मूला बता देता हूँ, दूसरा मैं आपको ऐसे बता देता हूँ कैसे करना है। प्रॉफिट आ रहा है टेन परसेंट का, यानी टेन परसेंट का इंक्रीज हो रहा है, ठीक है। तो अगर हमारे पास सीपी है 525, इसका अगर हम टेन परसेंट ले वो बन जाएगा 52.5 और यही होगा प्रॉफिट, तो हम इसे इंक्रीज करेंगे। 525 में हम 52.5 डालें तो 577.5 आ जाएगा हमारा एसपी। ये था एक तरीका कि हमने सीपी को देखा कि सीपी में कितने का प्रॉफिट हो रहा है, टेन परसेंट का, तो वही टेन परसेंट हमने ऐड कर दिया। दूसरा तरीका 525 इंटू एक सौ दस अपॉन सौ is equals to S P, इसे भी सॉल्व करोगे तो 577.5 is equals to S P आ जाएगा। दो तरीके बता दिए, दोनों तरीके जायज़ हैं और दोनों तरीकों से सही आंसर आएगा, आपकी मर्जी है कौन सा अडॉप्ट करना है। ये था लॉन्ग मेथड कंसेप्ट क्लियर करने के लिए। अब आती है शॉर्ट ट्रिक। देखिए इधर एसपी इधर एसपी दी हुई है, जब दोनों सेम एसपी दी हो हम इनका गैप निकाल लेते हैं। 625 और 435 का गैप आ रहा है 190। इतनी चीज़ समझ आई। जब दोनों एसपी एसपी होंगी या सीपी सीपी होंगी तभी ये ट्रिक अप्लाई करना कि इनका गैप निकाल लिया, गैप आ गया 190। नेक्स्ट चीज़ हमने देखी कि परसेंटेज क्या है, हमारी परसेंटेज है 11.11%, इसको फ्रैक्शन में कन्वर्ट कर लिया वन बाय नाइन। और ये चीज़ मैं आपको एक्सप्लेन कर चुका हूँ कि जो डिनोमिनेटर है वो, वो वाली चीज़ आ जाएगी जिससे हमने कंपेयर किया होगा। हमने कंपेयर किया है लॉस से, तो 9 आ गया हमारे पास लॉस, प्रॉफिट है हमारे पास 1 यूनिट मोर देन लॉस, यानी कि प्रॉफिट आ जाएगा हमारे पास 10। तो अगर मैं 10 लिख दूं प्रॉफिट जो कि इस एसपी पे आ रहा है और 9 लिख दूं लॉस जो कि इस एसपी पे आ रहा है, तो गलत तो नहीं होगा। तो अब हम क्या करेंगे, इस 190 के गैप को हम डिवाइड कर देंगे 10 और 9 में। तो 10 प्लस 9 को हमने 190 जो गैप था उसकी वैल्यू दे दी, 19 की वैल्यू आ गई 190, 1 की वैल्यू आ गई 10, यानी कि हमारा प्रॉफिट हो रहा है रुपीज़ हंड्रेड का और नाइन, अ, रुपीज़ का, नाइन्टी रुपीज़ का हो रहा है हमें लॉस। अब एक चीज़ देखिए जो सबसे मेन चीज़ है इस क्वेश्चन की, कि प्रॉफिट हमें हो रहा है सौ रुपीज़ का जब हमने उसको बेचा सिक्स ट्वेंटी फाइव रुपीज़ में, वहीं लॉस हमें हो रहा है नाइन्टी रुपीज़ का अगर हम उसको बेचते हैं फोर थर्टी फाइव रुपीज़ में। अब मुझे एक चीज़ बताओ, अगर मुझे इनसे सीपी निकालनी हो तो सीपी क्या निकलेगी? देखिए मैंने कहा कि आपको एक चीज़ बेची सिक्स ट्वेंटी फाइव रुपीज़ की उसको बेचने पे आपको सौ रुपीज़ आपने एक्स्ट्रा कमा लिए और आपने अपनी जेब में डाल लिए, ठीक है। तो आपने जिस चीज़ को सिक्स ट्वेंटी फाइव रुपीज़ का बेचा और सौ रुपये कमा के अपनी जेब में डाल लिए, उस चीज़ को आपने ख़रीदा होगा फाइव हंड्रेड ट्वेंटी फाइव रुपीज़ का, तभी आप ये सौ रुपीज़ का प्रॉफिट कमा पाए। तो यही चीज़ आप इस पे भी अप्लाई कर सकते हो, तब भी फाइव ट्वेंटी फाइव ही आएगा। आपकी सीपी आ गई रुपीज़ फाइव ट्वेंटी फाइव। उन्होंने कहा है कि प्रॉफिट चाहिए आपको दस परसेंट का, तो मैंने जो फाइनल आपको दो एंड में तरीके बताए थे, आप उसमें से कोई भी एक अप्लाई कर सकते हो। फाइव ट्वेंटी फाइव का टेन परसेंट होता है फिफ्टी टू पॉइंट फाइव, और प्रॉफिट है तो ऐड कर देंगे, फाइव सेवेंटी सेवन पॉइंट फाइव हमारा आंसर आ गया हमारे शॉर्ट ट्रिक से भी, ठीक है। क्या किया, इनका गैप निकाला, वन नाइन्टी आया, उसको प्रॉफिट और लॉस में डिवाइड कर दिया तो प्रॉफिट आ गया हमारा हंड्रेड, लॉस आ गया हमारा नाइन्टी। इसकी हेल्प से हमने सीपी निकाली और सीपी में हमने ये परसेंटेज ऐड या माइनस कर दी, वो क्वेश्चन पर डिपेंड होगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। Namish purchased a certain amount of rice, ठीक है, सर्टन क्वांटिटी होना चाहिए वैसे, अमाउंट नहीं होगा। Certain quantity of rice in a certain price. He sold one third of the whole quantity as four per, at 4% loss, half of the remaining at 10% profit. ठीक है, the earn profit of, अच्छा, to earn profit of 10% in the entire business on what profit percent should he sell the remaining. अब देखिए, सबसे पहले हमें देखनी है फ्रैक्शन। हमारी फ्रैक्शन है वन थर्ड, हमने वही चीज़ अज्यूम कर ली कि थर्टी के जी है, तीन हिस्सों में डिवाइड कर दिया, टेन के जी, टेन के जी, टेन के जी, और सीपी हमने मान ली तीन सौ, यानी हर टेन के जी की सीपी हो गई हंड्रेड। अब वन थर्ड उसने बेचा फोर परसेंट लॉस पे, यहाँ पर पहले हम सीपी लिख देंगे सबकी। पहला वन थर्ड यानी टेन के जी की बात चल रही है, उसने बेचा फोर परसेंट लॉस पे, इसकी एसपी आ गई ninety six. Half of the remaining at ten percent profit, half of the remaining यानी रिमेनिंग ट्वेंटी के जी है, ट्वेंटी के जी का हाफ क्या होगा, सिर्फ टेन के जी, उसको उसने बेचा टेन परसेंट प्रॉफिट पे, तो यानी एक सौ दस रुपये आ गए। To earn profit of ten percent in entire business, entire business की सीपी है तीन सौ, इस पे टेन परसेंट का प्रॉफिट यानी उसको तीस रुपये ऊपर और कमाने हैं, ठीक है, तभी टेन परसेंट, ती, तीन सौ का टेन परसेंट क्या हुआ, तीस रुपये, तीस पर तीस रुपये का उसको प्रॉफिट चाहिए, तो उसको बचा हुआ जो पोर्शन होगा यानी ये टेन के जी कितने रुपीस में बेचना चाहिए। अब आपने देखा कि इस वाले पार्ट पे आपको माइनस फोर की वैल्यू आ गई क्योंकि लॉस हुआ, इस वाले पार्ट में प्लस टेन की वैल्यू आ गई क्योंकि प्रॉफिट हुआ, इनका गैप आ गया प्लस छः का, आपको टोटल चाहिए था प्लस थर्टी, तो यानी इस वाले पार्ट को आप प्लस ट्वेंटी फोर रुपीज़ में बेचोगे, ठीक है, इस वाले पार्ट को आप प्लस ट्वेंटी फोर रुपीज़ में बेचोगे तो आपकी एसपी आएगी वन ट्वेंटी फोर रुपीज़ की। इन्होंने यही चीज़ कहा है कि लास्ट वाले पार्ट को कितने में बेचना चाहिए कि उसकी प्रॉफिट परसेंटेज जो है वो टेन परसेंट हो टोटल बिजनेस पे। ठीक है, लास्ट वाले पार्ट की सीपी है हंड्रेड, बेच रहा है वो वन ट्वेंटी फोर की, प्रॉफिट हो रहा है उसको ट्वेंटी फोर रुपीज़ का। ये सिर्फ लास्ट वाले पार्ट की बात चल रही है, तो प्रॉफिट परसेंटेज क्या आएगा, twenty four divided by hundred into hundred, ये भी सीपी और ये तो हंड्रेड मल्टीप्लिकेशन परसेंटेज निकालने के लिए जो हंड्रेड है ये वो वाला है, इससे ये कैंसिल हुआ तो ट्वेंटी फोर परसेंट के प्रॉफिट पे उसको लास्ट का टेन के जी बेचना चाहिए ताकि उसको ओवरऑल बिजनेस में टेन परसेंट का प्रॉफिट हो जाए। ये था तरीका, बहुत इजी। देखने में लग रहा होगा कि काफ़ी कॉम्प्लिकेटेड क्वेश्चन है क्योंकि कोई एग्जैक्ट वैल्यू नहीं है, पर सबसे आसान क्वेश्चन ही यही था। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। Raju sold two flat in rupees बारह lakh each, S P one बारह लाख, एस पी टू बारह लाख। अब देखिए दो फ्लैट्स हैं, दो अलग-अलग फ्लैट्स हैं, एसपी सेम है, सीपी अलग-अलग हो सकती है, डेफिनेटली हो सकती है क्योंकि दो क्वांटिटीज आ गई हैं। On first he earned twenty percent profit, on second he lost twenty percent. ठीक है, तो कैलकुलेट ओवरऑल प्रॉफिट या फिर लॉस हमें नहीं पता, तो हम इस पे वही तरीका लगा लेते हैं, सीपीएसपी का फॉर्मूला लगा लेते हैं। ठीक है, तो सीपी वन इंटू प्रॉफिट वाले वाले पे प्रॉफिट दे देते हैं, one twenty upon hundred is equals to बारह lakh, CP two into eighty upon hundred is equals to बारह लाख। ठीक है, सीपी वन सीपी टू आ गई हमारे पास, S P one S P two तो हमें पता है बारह बारह लाख है। हम ओवरऑल प्रॉफिट और लॉस की बात करें तो हम इसको पहले कैलकुलेट कर लेते हैं। ट्वेल्व टेन ज़ा ये, तो सी पी वन आ गई हमारे पास टेन लाख, फोर टू ज़ा एट, फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व, टू फाइव ज़ा टेन, सी पी टू आ गई हमारे पास फिफ्टीन लाख। तो आप देख सकते हो दस लाख को अगर आप बारह लाख में बेचोगे प्रॉफिट होगा, पंद्रह लाख को अगर आप बारह लाख में बेचोगे लॉस होगा। अब देखिए हमारी टोटल एसपी क्या आ गई, S P one plus S P two which is equals to चौबीस लाख। ठीक है, टोटल सीपी क्या आ गई, C P one plus C P two which is equals to पच्चीस लाख। सीपी ज़्यादा है, एसपी कम है, लॉस हो रहा है आपको वन लाख का। वन लाख जो है वो हमारे किसी भी ऑप्शन में विजिबल नहीं है। ये जो फोर्थ ऑप्शन है डी, ये, ये दस हज़ार है, ये वन लाख नहीं है। ठीक है, इसे कंफ्यूज मत कर देना, ये कंफ्यूज करने के लिए ही डाला था। ये दस हज़ार है, हमारा लॉस आ रहा है वन लाख का, तो हमारा option E none of these हो गया हमारा फाइनल आंसर। ठीक है, so Raju sold two items, Raju ने दो आइटम्स बेची।
On first he earned 20% profit and on second he lost 10%. If CP of first item equals to SP of, अब देखिए CP of first item is equals to SP of second item या फिर profit of first item equals to loss of, uh, second item, ऐसे क्वेश्चन जब भी आते हैं तो आपको इन परसेंटेज को फ्रैक्शन वाले, अ, टाइप से सॉल्व करना है। फिर से रिपीट कर रहा हूँ, जब CP of first item second item के एसपी से मैचिंग या फिर सीपी से मैचिंग या PROFIT-LOSS किसी भी चीज़ से मैचिंग हो तो आपको इन परसेंटेजेस को फ्रैक्शन वाले तरीके से करना है। पहली में उसको 20% का प्रॉफिट हुआ, 20% होता है हमारे पास वन बाई फाइव, सीपी है 5, प्रॉफिट है 1, एसपी हो गई आपके पास 6। सेकंड पे उसको 10% का लॉस हो रहा है, यानी वन बाई टेन, सीपी है 10, लॉस है, अ, 1, एसपी आ गई 9। अब देखते हैं उन्होंने क्वेश्चन में क्या कहा है। CP of first, CP of first is equals to SP of second, uh, SP of second. हमें इन दोनों को बराबर करना है। कैसे होगा? जब हम इस पूरी टर्म को हम कर देंगे 9 से मल्टीप्लाई, इस पूरी टर्म को कर देंगे 5 से मल्टीप्लाई। अब उन्होंने कहा है calculate overall profit slash loss percent, ठीक है। तो आपको दिख रहा है नाइन फाइव ज़ा फोर्टी फाइव सी पी और नाइन फाइव ज़ा फोर्टी फाइव एस पी हमारी इक्वेट हो चुकी है। अब हम सिर्फ प्रॉफिट और लॉस पे काम करेंगे। प्रॉफिट आ रहा है हमारा nine into one which is equals to nine, loss हमारा आ रहा है five into one which is equals to five. तो आप देख सकते हैं कि ओवरऑल आपको 4 यूनिट का प्रॉफिट हो रहा है। अब आपका, अ, प्रॉफिट आ रहा है 4, सीपी है नाइन फाइव ज़ा फोर्टी फाइव प्लस, अ, फाइव टेन ज़ा फिफ्टी, फोर्टी फाइव प्लस फिफ्टी हो गया आपके पास नाइन्टी फाइव इंटू सौ। अब फाइव ट्वेंटी ज़ा नाइनटीन ज़ा, तो आपके पास आ गया 19, अ, न्यूमिनेटर में आ गया 80, तो नाइनटीन फोर ज़ा, अ, जो भी होगा नाइन फोर ज़ा आपको पता है 36 होता है, आपके पास बचेंगे 80 के लिए 4, तो, अ, रिमेनिंग में, अ, जो रिमाइंडर होगा आपका वो आ जाएगा 4। मुझे 19 का टेबल नहीं आता था, मुझे बस इतना पता था कि यहाँ हर जगह 4 4 4 4 दिया हुआ है, तो नाइनटीन फोर ज़ा मैंने किया और नाइन फोर ज़ा होता है 36, यानी कि हमारा जो बचा हुआ गैप है 80 तक पहुँचने के लिए वो 4 का ही होगा। तो 4 4 यहाँ पर आपको दिख रहा है, हमारा आंसर आ जाएगा फोर, फोर बाय नाइनटीन परसेंट। तो ये वाला ऑप्शन, इसको बेसिकली मिक्स फ्रैक्शन में ऐसे लिखते हैं, तो फोर, फोर बाय नाइनटीन परसेंट आ गया। कैसे किया फिर से देख लीजिए, एटी बाय नाइनटीन था, मुझे 19 का टेबल नहीं आता था, पर मुझे दिख रहा था कि हर ऑप्शन में 4 आ रहा है, तो मुझे पता चल गया कि 19 4 से मल्टीप्लाई होगा। तो नाइन फोर से मुझे पता है 36, ठीक है, सिक्स लिख लिया हमने सबसे यूनिट डिजिट पर, और ऊपर जो होता है, जो ये वाली टर्म है, ये हमेशा रिमाइंडर होती है। हमें पता है कि नाइन फोर ज़ा थर्टी सिक्स आ गया, हमें एटी तक जाना है, तो ये डेफिनेटली सेवेंटी सिक्स ही होगा। एटी तक जाने के लिए कितना रिमाइंडर बचा, चार का, तो हमारा four, four by nineteen percent आ गया हमारा फाइनल आंसर। इसी के साथ हमारा प्रॉफिट एंड लॉस का पार्ट सेकंड भी होता है ख़त्म। कल मैं आपके लिए कुछ और, अ, थोड़े हाई लेवल के क्वेश्चंस लेके आऊँगा, कुछ कंसेप्ट भी होंगे उसमें, ठीक है, नए सीखने वाले। जैसे आज मैंने आपको सिखाया एक क्वेश्चन जिसमें हमने फ्रैक्शन में कन्वर्ट करके सीपी और एसपी को बराबर किया, ये भी एक कंसेप्ट ही था आप लोगों के लिए, ठीक है। वैसे ही और क्वेश्चंस मैं आपके लिए लेके आऊँगा, उम्मीद है आपको वो क्वेश्चन भी पसंद आएंगे। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो इसे लाइक कीजिए, साथ ही साथ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए। Thank you.